हेलो, लग गई आग जमाने में तो बचा क्या है, लग गई आग जमाने में तो बचा क्या है, अगर बच गया मैं तो फिर जला क्या है। मेहनत से ही मिलता है सब कुछ इस जहां में, भला इन हाथों की लकीरों में रखा क्या है, कुछ नहीं रखा है। मेहनत करिए, आगे बढ़िए। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PVRstudy परिवार में। रात के आठ बज चुके हैं और उम्मीद है कि सभी साथी जुड़ चुके हैं, जो भी भावी अध्यापक और अध्यापिकाएं। तो हम शुरू करते हैं आज का क्लास। जी बिल्कुल सही कहा ना मैंने, आगामी यानी आने वाले अध्यापक अध्यापिकाएं जो दिखेंगे अगले कुछ सालों में, उनके लिए ये विशेष क्लास है। आज आपका लाइव नंबर फोर है। संख्या पद्धति में इकाई अंक पढ़ा जाएगा। आज क्या पढ़ेंगे? इकाई अंक। इसके पहले की तीन क्लास आप देखेंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। ठीक है भैया लोग, एस टी टी मैथ्स है स्पेशली ये। ओके, टॉपिक आपका चल रहा है संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम। पहली क्लास के बारे में बताएं तो हमने सिलेबस डिस्कस किया था। दूसरी क्लास में हमने करड़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था जिससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए थे। तीसरी क्लास में हमने संख्या पद्धति के बारे में कुछ सेक्शन डिवाइड किए थे कि कितने सेक्शन में कैसे कैसे क्या पढ़ना है। पहले तो हमारे सभी साथी एक बार यफ लिख के कमेंट करेंगे कि आप जुड़ गए हैं और आपका कमेंट आ रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। दीपक निषाद, रोहित, पंकज, मधु सिंह, प्रियंका साहनी, शिल्पा केसरवानी, नवनीत कुमार, हाँ सबके कमेंट मुझे दिख रहे हैं, सबके दिख रहे हैं। ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। चलिए तो बात करते हैं आगे। सभी साथी अपना नाम जरूर कमेंट करिए। आइए टॉपिक शुरू करते हैं। इकाई अंक ज्ञात करना, हेडिंग डालिए, इकाई अंक ज्ञात करना।
बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसमें से एक आध ना एक आध क्वेश्चन जरूर आता है। और कॉपी पेन लेके बैठना, खाली हाथ तमाशा नहीं होगा, यहाँ पे पढ़ाई होगी, ठीक है। रागिनी गौर, लक्ष्मी कुमारी, जया पांडे, हाँ सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। आइए बात करते हैं इकाई अंक में। देखिए साथी मेरे, इसमें कई टाइप होंगे, ठीक है। तो साइड में आपको दिख रहा है नंबर सिस्टम के नीचे तक, तो मैं पहले टाइप करवा रहा हूं, उसे देखिए, एक एक टाइप मैं आपको क्लियर करता चलूंगा, ठीक है भैया। तो लिख लो बाबू आपका type number first. Type first क्या है? गुणनखंड, गुणनफल में इकाई अंक। टाइप फर्स्ट में लिखो गुणनफल में इकाई अंक। ऐसे सवाल प्रायः पूछे गए हैं पिछली परीक्षाओं में, यानी ऐसा क्वेश्चन जिसमें मल्टीपल दिया है, ठीक है, गुणनफल दिया है, उसमें इकाई अंक याद करिए। पहले इकाई अंक समझ लो, जैसे कहता है वंस प्लेस, जैसे मैंने ये नंबर लिखा, इसमें इकाई अंक क्या है? पीछे से जो पहली गिनती वही क्या है? इकाई अंक है। यानी आप कह सकते हो कि इसमें इकाई अंक क्या है? दो है। ये सभी जानते हो ना। अगर मैंने एक गिनती लिख दिया इसमें इकाई अंक, तो ये तो हर कोई बता लेगा चच्चा, ये तो आपका बटौनो बता ले छोटका, कहो। लेकिन अब क्वेश्चन आपके लायक आता है, देखो इसमें क्या होगा इकाई अंक। Question number first, forty three into two three two into seventy nine into one zero five two, इसके गुणनफल में इकाई अंक बताओ, में इकाई अंक। देखिए बहुत प्यार से देखिए। चलो फटाफट अब ऑप्शन ले लो, सात, तीन, आठ और पांच। देखिए एक छोटी सी बात और बता दूं, इस क्वेश्चन को करने के पहले एक छोटी सी और बात बता दूं, समझो यहां। देखो बाबू यहां पे एक समझ लो भैया कि जैसे मैंने तीन गुणा पांच गुणा सात गुणा नौ, अगर मैं इसमें इकाई अंक पूछता तो आप आसानी से कर लेते। कैसे? तीन पचे पंद्रह और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, आप इतना ही मान लो, चलो छोटा है गुणा नहीं करना पड़ेगा। इसमें इकाई अंक अगर मैं बोलता तो 105 आता, 105 का इकाई अंक पांच है, आप कहते कि आंसर पांच है।
बोलो है ना? लेकिन भाई साहब अगर इसका गुणा करना पड़ेगा तो नानी की मौसी भी याद आ जाएंगी। अब कहोगे ऐसा काहे को बोल रहे हो, इतना गंदा। मैं गंदा मैंने क्या बोला, मौसी नानी बड़ा ही सम्मानीय पद है। मेरा मतलब ये कि इसको गुणा करने पे टाइम लगेगा दस पांच मिनट, और परीक्षा में दस सेकंड का टाइम है, पांच सेकंड का टाइम है, तो क्या करेंगे हम, पूरा नंबर थोड़ी गुणा करेंगे। हाँ, खाना आम है तो गुठली थोड़ी ढोएंगे, समझ रहे हो? देखो अब मतलब समझो इसमें क्या करना है, क्या करना है। देखो इसमें सभी संख्याओं से अंतिम अंक निकालेंगे बस। इसमें सभी से क्या करेंगे भैया, अंतिम अंक निकालेंगे। इनका गुणा करो फटाफट। देखो मैं तरीका बताता हूं कैसे करोगे। आ, इसका करेक्ट आंसर कोई बताया? देखो ठीक है ठीक है, don't worry. देखो इनका क्या करना है बाबू, यहां पे एक चीज समझना, आपको डायरेक्ट इनका गुणा नहीं करना है। इनका गुणा दोनों करो, छह आएगा ना, छह का गुणा आप इसमें करोगे नौ में, ठीक है। इन दोनों का करो तीन दूना छह, छह का नौ में करो चौवन, चौवन का यार कुछ गड़बड़ हो रहा है का में, तीन दूने छह ना, नौ छंग चौवन, एक मिनट सॉरी, यहां पे तो लास्ट में दो था, तीन कहां से आ गया, यही होता है। हमने क्या किया, इन दोनों का गुणा किया, छह आया, छह का गुणा फिर इसमें नौ में किया, फिफ्टी फोर आया, इसका लास्ट अंक लिया और इसका दो में गुणा किया तो आठ आया, ये आठ आंसर हो गया। कितना आया, आठ। देखो बेटा इसमें इकाई अंक निकालना है, एक सौ आठ एक सौ पच्चीस नहीं आएगा, इकाई अंक में सिर्फ एक ही अंक आएगा, उत्तर में एक ही अंक रहेगा, याद रखना। ये नहीं कह दो कि इकाई अंक इसका दो सौ पांच है, दो सौ पांच नहीं है। विकास चौधरी, रोशन तिवारी, निधि, निधि कह रही हैं कि आप तो डीएलएड पढ़ाते हो, का है कोई पाप लगता है इसको पढ़ाने में का? डीएलएड के बाद सब SUPER TET में ही तो जाते हैं, सीटेट SUPER TET, और क्या करते हैं भाई? रेलवे का इंजन देखे हो, वो पैसेंजर में भी लग जाता है, एक्सप्रेस में भी। इंजन में अंतर नहीं होता, बोगी में अंतर रहता है। तो इंजन देख के ये मत जज करना कि ये एक्सप्रेस नहीं चला पाएगा, वो सब खींच ले जाएगा। सबको समझ में आया? एक बार बोलो यस। आ गया समझ में? सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप सभी दोगे। देखो ये सही है, अगर इसकी मैं सत्यता की जांच की बात करूं तो आप कैलकुलेटर से इनका गुणा कर लेना पूरा सभी संख्या का जो भी दिया था, कैलकुलेटर से, मोबाइल से देखना, लास्ट में आठ आएगा, एक बड़ी सी गिनती आएगी, इतनी बड़ी।
समझ रहे हो? चलो सेकेंड क्वेश्चन, अगला second, four eight one zero three two five three two into ninety seven, इसमें इकाई अंक क्या है बताओ? राकेश, मिनी वाइटी, सागर सिंह, इसमें इकाई अंक क्या है भैया? बहुत आसान है, देखो एक चीज समझो, इनको डिटेल में मल्टीपल नहीं करना है, नहीं कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब नहीं इनको गुणा करने का, फालतू बोझा ढोने का। स्मार्ट जमाना है, स्मार्ट तरह के लोग स्मार्ट तरीके से हल करते हैं। इनको पूरा गुणा करेंगे तो इतनी बड़ी संख्या आएगी, कहाँ रखेंगे, ओढ़ेंगे बिछाएंगे, क्या करेंगे उसका? तो देखो क्या करेंगे, सभी में से लास्ट अंक पकड़ेंगे, इसमें वन, इसमें लास्ट अंक टू, इसमें लास्ट अंक टू, इसमें लास्ट अंक सेवन, इन सब का गुणा करो फटाफट, क्या होगा? दो का एक में गुणा करोगे दो आएगा, दो का इस दो में गुणा करोगे बाबू क्या आएगा? चार आएगा, फोर आएगा ना। फोर का मल्टीपल सेवन में करोगे तो क्या आएगा? ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का लास्ट डिजिट क्या है? एट है। दीप शिखा बहुत अच्छे, लक्ष्मी कुमारी, काव्या पंडित, शिवम विश्वकर्मा, वेरी गुड, आठ आया समझ में? आप चाहो तो इनका गुणा कर लो सबका, मोबाइल में कैलकुलेटर में करो जल्दी, स्क्रीनशॉट ले लो, हट गया हूं, लो। इनका कैलकुलेटर में सबका गुणा करोगे तो आएगा सात नौ चार दो आठ आठ सात छह आठ, मतलब आ नौ दस अंक की एक बड़ी सी गिनती आएगी जिसमें लास्ट में सात सौ अड़सठ आएगा, यानी इकाई अंक आठ ही होगा। सभी हमारे जितने प्यारे प्यारे भावी अध्यापक अध्यापिकाएं जुड़े हैं उस सेशन को लाइक जरूर करें, लाइक जरूर करें। आपकी जिम्मेदारियां हैं ना थोड़ी सी, साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा तो मिलकर कदम बढ़ाना। तो मिलकर कदम बढ़ाना है कि हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोगों की जिम्मेदारी सेशन को लाइक करें, अपनी वाली और अपने वाले को शेयर करें, और जिसके अपनी अपना नहीं हो पड़ोसन को कर दें अपने, लेकिन एक लोग को जरूर जोड़ें क्लास में, एक लोग को जरूर जोड़ें। इस टाइप का कोई और क्वेश्चन कराएं? हाँ एक दे देता हूं, एक दे देता हूं, लिखो इस टाइप का एक क्वेश्चन और।
इसमें इकाई अंक बताओ। वन सेवन, तीसरे में जो कर लेगा हम मानेंगे वो बड़ा महान है। चलो, अर्पिता यादव, नाम की स्पेलिंग तो आपने गलत लिखा है, या फिर मुझे इंग्लिश कम आती है, अभी सीख रहा हूँ। एक दिन एक मैम फोन की थी, कह रही थी कि आप मुझे मैथ सिखा दो, मैं आपको इंग्लिश सिखा दूंगी। हमने कहा अरे वाह, आप ही की तो खोज थी मुझे, कहाँ थी अब तक तो। तो बोली नहीं सर मजाक नहीं, मैं पक्का सिखा दूंगी। हमने कहा सिखा तो दोगी आप, लेकिन हम सीख कहाँ पाएंगे क्योंकि हमारे पास समय ही नहीं। इसको कर लेना। अब मैं नेक्स्ट टाइप करने जा रहा हूं, अगला टाइप। ये टाइप में मैंने तीन क्वेश्चन कर दिए अभी, और अभ्यास प्रश्न जब करवाऊंगा तो बहुत सारे करवाऊंगा, अभी चलने दो। मोहन का आंसर आ गया, काव्या का आ गया, नितिन का आ गया, शिवम का आ गया, ठीक है। Type number second, second type heading डालिए, जब इकाई अंक दिया हो, जब इकाई अंक दिया हो, लिखो भैया बाबू, लिखो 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 लिखो, जब इकाई अंक दिया हो। आप कहोगे जब इकाई अंक दिया हो तो क्या करेंगे आखिर इसमें? हाँ करना पड़ता है। इकाई अंक दिया रहेगा, आपसे कोई एक सिंबल का मान पूछेगा। जैसे देखो क्वेश्चन है three six eight into ninety two B into one two one into two seven two के गुणनफल में इकाई का अंक छह है। लिखो, इकाई का अंक छह है तो बी का न्यूनतम मान होगा। बहुत अच्छा सवाल है, ये पिछले यूपीटीईटी कोई परीक्षा में पूछा गया था, सॉरी सीटेट में इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में आएगा पक्का। कौन कौन कर लेगा? बी का मान बताना है, बीबी का नहीं, यहाँ पे बीबी वर्ड नहीं यूज करना भाई, खतरनाक नहीं। चलो कुछ लोग अभी कमेंट करेंगे तो बोल देंगे ऐसा वैसा उल्टा पुल्टा, ऐसा नहीं। क्या होगा बी का मान क्या होगा, यानी इस पर हम क्या ऐसा वैल्यू रख सकते हैं जिससे कि इनका जो मल्टीपल करने पर इकाई अंक छह आए। बोलो, चल भैया बताओ फटाफट।
लक्ष्मी राणा, नंबर नहीं दिए गए हैं। अच्छा नंबर मैं लिख देता हूँ साइड में, आप लोग उस पर संपर्क करिएगा। भाई साहब देखो बाबू यार, यहाँ पे क्या है ना, अभी ये मैकबुक में मैंने नया नया सेटअप बनाया तो यहाँ पे नंबर नहीं चल रहा, नहीं तो नीचे स्क्रीन पर नंबर चलता है। ये नंबर लिख देता हूँ, इस पे आप लोग मैसेज करिएगा इंक्वायरी वाले। आ, ऐसे तो लिखते हैं, देखो इसका नीचे थोड़ा छोटा हो गया है, समझ पा रहे हो ना? अरे भाई थोड़ा मोटा हो जा तू, चल ठीक है। ये नंबर पे आप लोग संपर्क करना जिनको कोई इंक्वायरी है। चलो इसका करेक्ट आंसर आएगा वन। क्या आएगा? वन। देखो मैं बता रहा हूं कैसे, बहुत सिंपल है। हमें क्या करना है, इसमें इकाई अंक निकालना है ना, तो भैया पहले सभी का लास्ट अंक निकालो, जैसे अब तक करते आए हो। लास्ट अंक क्या है? आठ है, यहाँ पे हल कर लो। इसमें क्या है? बी है, इसमें वन है, इसमें क्या है? दो है। ठीक है, बी को किनारे कर दो, आठ एक कम आठ दूना सोलह, सोलह बी ना। यहां पे आपको एक चीज समझना है कि इकाई अंक निकालने के लिए हमें बी का मल्टीपल जो है छह में ही करना होगा, हमें वन से कोई मतलब नहीं, वन से कोई मतलब नहीं ना। तो देखो बाबू यहां पे एक चीज समझो, अब ये बताओ कि सिक्स इंटू बी, अब हम बी का ऐसा क्या मान रखें कि गुणा करने पर छह आए, वो छोटी से छोटी कौन सी गिनती रख सकते हैं इस पे, बोलो, बता दो ना, काहे को शर्मा रहे हो फिर बताओ। हम्म, क्या रख सकते हैं इस पे? बी का ऐसा छोटा सा छोटा कौन सा मान रख सकते हैं? चल भैया लगे हाथ बता दो ना। देखो बहुत आसान है, अगर बी का मान जीरो रखोगे चाचा लोग तो सब जीरो हो जाएगा, सब जीरो हो जाएगा। तो कह रहा कि इकाई अंक छह दिया ऑलरेडी, यानी छह लाना है हमें कैसे भी करके, तो जी, जीरो नहीं रख सकते हो, वन रख सकते हो। बी का मान वन रखोगे रे बाबा, वन रखेगा तो छह आएगा, यानी मिनिमम वैल्यू जो है बी की वन हो सकती है। करेक्ट आंसर है। हाँ छह भी हो सकता है, तुम यहां पे छह भी रख सकते हो, यानी कुल मिला के जो भी रखो उसको गुणा करने पर, भाग करने पर लास्ट में जो है फिर छह आना चाहिए भाई, ये पक्का है, क्योंकि लास्ट में इकाई अंक छह है पहले दिया है। तो इसकी पॉसिबल वैल्यू जो है वन हो सकती है, अगली छह भी हो सकती है, लेकिन न्यूनतम पूछा है तो परीक्षा में आपका आंसर वन होगा। शिवम विश्वकर्मा समझ में आ गया तो लिख लो भैया जल्दी से, लिख लो पटाख पटाख दे, आगे बढ़ते हैं। इस तरह का सभी क्वेश्चन कर लोगे ना? हम्म, पक्का कर लोगे? चलो फिर काहे को फिर टेंशन लेते हो, चलो एक और लिखिए, इसका आप लोग मुझे खुद से करके बताओगे, मैं नहीं बताने वाला हूं। मैं ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाऊंगा, अभी मैं स्टार्टिंग किया हूं, बच्चे अभी सब जान नहीं रहे हैं, अभी कम बच्चे आ रहे हैं। क्वेश्चन लिखिए अगला, नौ एक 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 C into nine eight one into two three one के गुणनफल में के गुणनफल में इकाई अंक इकाई अंक चार है तो सी का पॉसिबल वैल्यू क्या होगा, मिनिमम मान क्या होगा, बताओ, कर लोगे कि नहीं? इसके गुणनफल में इसके गुणनफल में अगर इकाई अंक चार आए तो सी का संभव मान क्या होगा। एक इसमें और भी रख लो, नॉन ऑफ these. इसको आप लोग खुद से करोगे, ठीक है, इसको खुद से करोगे। इसमें कुछ चीजें आपको लिखवाना भी था, स्पष्टीकरण में कुछ चीजें यहाँ पे समझाना है, अगर आप लोग कहो तो मैं समझा देता हूं, बाद में मैं लिखवा दूंगा, ठीक है। अरविंद जी जब कभी कभी आओगे तो नहीं आएगा बेटा, बाबू भैया कभी कभी आओगे तो नहीं आएगा, रोज आओ, रेगुलर सिस्टम से देखो, सीरियल से। चार क्लास पढ़ा दिया हूं, आज आए हो तो कहां से आएगा। सारी क्लास यूट्यूब पे पड़ी है, आप जा करके उनको देखिए स्टार्टिंग से, और जहां आप स्टार्टिंग से देखना शुरू किए सब आएगा, दौड़ के आएगा। आगे चलें, सुनो अब क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखने हैं। ये दो टाइप हो गए, इन टाइप के क्वेश्चन मैं और ढेर सारा करवाऊंगा, लेकिन इतना बहुत है आज इसमें के लिए, ठीक है। अब लिख लो चाहे तो, कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण पॉइंट लिखो। अगर समस्त विषम संख्याओं का गुणा करें तो इनके गुणनफल का इकाई अंक पांच होता है। लिखिए लिखिए, क्लास का टाइम होता है रात के आठ बजे से नौ बजे के बीच। पॉइंट लिखिए इंपॉर्टेंट नोट, अगर समस्त विषम संख्या का गुणा करें, विषम संख्या का गुणा करें तो इकाई अंक सदैव पाँच आता है। ये बात याद रखना, ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फैक्ट है इसमें का। यहाँ पर समस्त विषम संख्या का मतलब समझना बच्चा, देखो बाबू समझो, जैसे one three five seven nine ग्यारह into dot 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 अनंत। अगर सभी विषम संख्याओं का एक साथ में आप मल्टीपल करोगे तो हमेशा इकाई अंक पांच आएगा। यहां पर कुछ अपवाद हैं, कुछ समझने वाली चीजें हैं कि आप किसी दो या तीन संख्या को उठा के गुणा नहीं कर लोगे, नहीं तो कहो कि इनका तो नहीं आ रहा है, ठीक है। नहीं तो जैसे आप ग्यारह और तीन ले लो, इनका गुणा करोगे तो तैंतीस आएगा, कहोगे इसमें तो गुरुजी इकाई अंक पांच नहीं आ रहा है, आप काहे बताए ऐसा। तो मैंने क्या लिखा है, समस्त विषम संख्या का गुणा करना है। ये नहीं कि आप दो ठी पकड़ लो, तीन ठी पकड़ लो, चार ठी ले लो, सभी विषम संख्याओं का गुणा करो, जितनी विषम संख्याएं हैं वन से लेकर के अनंत तक, तो आप पाओगे इनका इकाई अंक क्या आएगा, पांच आएगा। कैसे, देखो इसमें समझा देता हूं। ये चीज पहले समझना, नहीं तो लोग यही पहले पकड़ते हैं कि भाई दो अंक का हमने गुणा कर लिया लेकिन पांच नहीं आया। देखो एक का तीन में गुणा करोगे तीन, तीन का पांच में करोगे पंद्रह, पंद्रह आया ना, पंद्रह का सात में करोगे एक सौ पांच, एक सौ पांच का नौ में गुणा करोगे, देखो लास्ट में पांच आ रहा सभी में, एक सौ पांच का नौ में गुणा कर लो, नौ पचे पैंतालीस, नौ कम नौ, नौ सौ पैंतालीस आएगा, फिर भी देखो पांच आया ना। अब इसमें अगर ग्यारह से गुणा करोगे तो जो आएगा उसमें भी लास्ट में पांच ही आएगा। गुणा करके देखो, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह चौक चौवालीस, पांच उनचास, ग्यारह नौ निन्यानबे और फोर वन जीरो थ्री। इसमें भी देखो लास्ट में फाइव आया। हमने वन से लेकर के इलेवन तक सबको गुणा किया, पांच आया। और आगे भी करते जाओ, हमेशा लास्ट अंक पांच ही आएगा, लेकिन कोई एक दो गिनती पकड़ के गुणा करोगे तो ऐसा संभव नहीं है। ये रूल है कि समस्त विषम संख्याओं का गुणा करने पर इकाई अंक हमेशा पांच आएगा, अगर आप सभी विषम संख्या का गुणा करोगे तब। आगे बढ़ें, किसी को कोई डाउट नहीं? चलिए अगला इसमें सेकंड पॉइंट लिखिए जो समझने वाला है, लिखिए समस्त सम संख्या का गुणनफल किया जाए तो इकाई अंक सदैव शून्य आता है। लिखिए अगला पॉइंट इसमें, अगर समस्त सम संख्याओं का गुणा किया जाए तो इकाई अंक सदैव शून्य आता है। इसमें कितने ऐसे लोग हैं जो लिख रहे हैं कॉपी पेन में, ईमानदारी से बताना, लिख रहे हो आप लोग? बोलो क्यों भैया? ये नोट जरूर करिए पॉइंट, अगर नोट नहीं करोगे तो आप उसके जिम्मेदार खुद ही हो, फिर मैं जिम्मेदार नहीं हूं। समस्त सम संख्याओं का गुणा करने का मतलब समझिए, जैसे जीरो, दो, चार, छ, आठ, आप जीरो को ना भी लो, अगर कुछ लोग कहें कि नहीं जीरो से काहे शुरू कर रहे हो, ये तो तुम बेईमानी कर रहे हो, ऐसे भी जो है जीरो लोगे तो वैसे जीरो हो जाएगा, ठीक है जीरो मत लो, तब भी आप आगे बढ़ोगे तो इसमें दस तो आएगा ना, दस में तो शून्य है ना। अगर इनके गुणा में आप कहीं भी लास्ट में एक जीरो मिल जाएगा तो अंतिम अंक हमेशा शून्य आएगा। क्या आएगा? अंतिम अंक हमेशा शून्य आएगा, गुणा करके देख लो। लेकिन एक चीज याद रहे, किसी एक या दो संख्या का गुणा नहीं करोगे, ठीक है, किसी एक या दो संख्या का गुणा नहीं करोगे। जैसे मान लो कि तुम गुणा कर लिए चार और दो का, कह दो इसमें तो जीरो नहीं आ रहा, चार दूना आठ ही हो रहा है। यहां पॉइंट में गौर करिए, कह रहा कि समस्त सम संख्या का गुणनफल, अगर तुम दो और चार ले लिए भैया तो ये समस्त संख्या थोड़ी है, ये समस्त संख्या नहीं है। समस्त संख्या का मतलब अभी बहुत सारी संख्याएं हैं सब में। ये पॉइंट आपको याद रहना चाहिए बस। इसको दोनों नोट करिए। मैं व्हाट्सएप नंबर कमेंट में पिन कर दे रहा हूं, जो बच्चे काफी परेशान हैं। ममता सिंह, हाँ कमेंट आपका आ रहा है। दिव्यांशी, काकला गेमर, प्रांशु अग्रहरी, ठीक है, सबका कमेंट आ रहा बाबू, आ रहा भैया, सबका आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट नोट करिए, समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक शून्य होता है। समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक शून्य होता है। ये काहे को खराब हो गया यार, गड़बड़ हो गया ये तो नंबर, ये काय को गड़बड़ हो गया यार। ये व्हाट्सएप आप लोगों का बंद हो गया नाइन सेवन वाला, पता नहीं क्यों। अगला पॉइंट लिखिए, समस्त अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक सदैव जीरो होता है। इसे लिख लिए। अगला एक और पॉइंट लिखिए, चार नंबर, चार नंबर पॉइंट लिखिए, समस्त विषम अभाज्य संख्या के गुणनफल में इकाई अंक पांच होता है। यानी ये याद रखना है, अगर समस्त विषम संख्या का गुणा किया जाएगा या समस्त विषम अभाज्य संख्या का गुणा किया जाएगा तो इकाई अंक हमेशा पांच आएगा, ठीक है। और अगर समस्त सम संख्या का गुणा किया जाए और समस्त सम संख्या के अलावा अभाज्य संख्या का गुणा किया जाए तब भी इकाई अंक हमेशा जीरो आता है। ये चार पॉइंट थे इसमें। सागर सिंह कह रहे हैं धीरे बोलो। सागर जी थोड़ा वीडियो बैक कर लीजिए, दस सेकंड लिख लीजिएगा। चार पॉइंट मैंने बताया है, ठीक है। एक बार मैं फिर बोल देता हूं, दो पॉइंट तो मैं लिखा हूं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तीसरा पॉइंट लिख लीजिए, तीसरा पॉइंट फिर से लिखिए, समस्त अभाज्य संख्या का गुणनफल, समस्त अभाज्य संख्या का गुणनफल का इकाई अंक सदैव शून्य होता है। लेकिन ध्यान रहे, यहां पर समस्त अभाज्य संख्या की बात हो रही है। अब तुम दो संख्या पकड़ के ना गुणा कर लेना कि दो अभाज्य संख्या ले लिया, एक तेरह ले लिया, एक पांच ले लिया और कह दिया कि तेरह पच्चीस तो पैंसठ हो रहा है, आप तो कह रहे थे कि जीरो आएगा। हाँ आएगा, लेकिन समस्त अभाज्य संख्या आपको लेना है, समस्त अभाज्य संख्या लेना है। यानी दो से शुरू करिए, तीन पांच सात ग्यारह, यहां अभाज्य की बात हो रही, नौ नहीं रहेगी, नौ भाज्य संख्या है, तेरह dot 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 अनंत तक समस्त।
अगला पॉइंट लिखिए, नीचे कम दिख रहा है, मैं ऊपर लिखूंगा अगला पॉइंट, चार नंबर। देखिए लिखने वाले थोड़ा सा जो भी हैं उनका छूट जाता है, ये इंपॉर्टेंट है समझना, ठीक है, समझना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर कहीं ऐसी स्थिति आती है तो आप ये चीजें याद रखोगे तो आपके लिए आसान होगा। समस्त विषम अभाज्य संख्या के गुणनफल का इकाई अंक सदैव क्या होता है, पांच होता है। चलिए मैंने सारे पॉइंट लिख दिए, नोट कर लीजिए। एक नंबर मैं मिटा दिया हूं, दो तीन, और जिनको पहला लिखना थोड़ा बैक कर लो, मैं दिखा दूंगा, ठीक है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट वो पॉइंट हो गए जिन्हें आपको याद रखना है। यहां पर एक पॉइंट समझना है कि यहां पर जो भी कहा गया उसमें समस्त संख्या की बात की गई है कि सभी संख्याओं का एक साथ गुणा करना है। ऐसा नहीं है कि अगर समस्त अभाज्य संख्या की बात कह रहा है तो आप तीन अभाज्य संख्या गुणा कर लो, कह दो कि लास्ट में जीरो आ ही नहीं रहा है। दो तीन संख्या या एक संख्या चार संख्या लेके गुणा नहीं करना है, आपको ढेर सारी संख्याओं का इकट्ठा गुणा करना है, हमेशा जीरो आएगा। Vikas Chaudhary, DElEd second semester 25 तारीख से उम्मीद है बाबू, 25 तारीख से उम्मीद है। तो ये आपका खत्म हो गया इतने पॉइंट। इसके बाद अगली क्लास में हम बहुत कुछ डिस्कस करेंगे। उम्मीद है कि आप लोग अगली क्लास में भी जुड़ेंगे कल रात के 8 बजे से। अभी मैं क्लास थोड़ी छोटी चला रहा हूं क्योंकि अभी बहुत से कैंडिडेट को पता नहीं है कि SUPER TET चल रही है। तो आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अपने सभी साथियों को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जाना चाहिए। मैं यूट्यूब पर सभी क्लास बिल्कुल फ्री पढ़ाऊंगा मैथ का, एकदम फ्री। लेकिन निवेदन है कि कम से कम 24 घंटे में 5 से 10 हजार लोग तो देखें ही। 24 घंटे में कम से कम 5 से 10 हजार लोग देखें, और अगर इतना नहीं होते हैं तो फिर आगे बैच कैसे चल पाएगी बताइए। और उम्मीद है हो जाएंगे, क्योंकि पहली क्लास में देखो 3000 लगभग लोग देख लिए हैं, 4000 तो हो जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं है, बस आपको सिर्फ शेयर करना है बस। कमेंट बॉक्स में देखिए नंबर पिन किया गया है, जिनको कोई इंक्वायरी है उस पर मैसेज करें। किसी को कुछ कहना है क्लास के बारे में तो बोलिए, नहीं तो मैं सेशन को बंद करता हूं।